हाई स्टुडेंट वेलकम टू आर्चे या जू हग ओनलाइन क्लासेज आज का हमारा जो टोपिक है बाजरे का अरगट या चेपा रोग देखेंगे से बाजरे का अरगट या चेपा जो रोग होता है इसमें जो रोग का नाम जो दे रखा है यहां पर अरगट अरगट जो दिया हुआ है इसे अरगट का जो सामानने अर्थ होता है यह होता है इस्क्लेरोसियम अरगट का सामाने अर्थ क्या है इस्क्लेरोसियम इस्क्लेरोसियम जो होता है ये होता क्या है कवक जो होते हैं फंगस कवक जो होते हैं वो मिलकर एक कठोर संदचना बनाते हैं कठोर संदचना बनाते हैं जिसका रंग जो होता है वो भूरे है, ब्राउन या फिर ब्लैक कलर का होता है, उस संदचना को ही हम बोलते हैं स्कलेरोसियम कावा के उत्तक जो होते हैं, ये एक कठोर संदचना का निर्मान करते हैं, जिसे स्कलेरोसियम कहते हैं, इसका रंग गहरा भूरा या फिर काले रंग का होता है पुछा जा सकता है अरगट का सामाने अर्थ क्या है स्कलेरोसियम, एक नमबर में कुछ्छन पूछे जाते हैं, इसकलेरोसियम किसे कहते हैं, कवग उद तक मिलकर कठोर संडचना बनाते हैं, जो की गेरे भूरे या काले रंकी होती है, उसे इसकलेरोसियम कहते हैं, यहां से तो यह वाला जो पार्ट है अपना यह तो वह अरगट का सामाने अर्थ क्या है, स्कलेरोसियम किसे कहते हैं, इसके बाद में एक कवक है, जिसका नाम है क्लेवी सेप्स, एक कवक है, क्लेवी सेप्स, क्लेवी सेप्स कवक से प्राप्त होने वाला जो इसकलेरोसिया होता है, इसका मतलब यह है कि क्लेवी सेप्स कवक के उत्तक जो होते हैं वो मिलकर एक कठोर संदचना बनाते हैं उत्तकों से कठोर संदचना जो बनी है वो क्या कराती है इसक्लेरोसिया इसक्लेरोसिया में एक एलकेलोइड पाया जाता है एक एलकेलोइड होता है रासाइने पुरहत होता है जिसे अर्गोटीन या अर्गोटोक्सीन कहते हैं तुबारा से समझेंगे इसे एक कवक है नॉर्मल है कवक फंगस जिसका नाम क्लेवी सेप्स है क्लेवी सेप्स कवक के उत्कों से एक संरचना का निर्मान होता है इसकले रोसिया कहते हैं IRC फिसकलेरोसिया के अंदर एलकेलोइड मिलता है यह जैलकेलोइड होता है इसे एरगोटीन या अर्गोटॉक्सीन कहते हैं कि में आगया हो गए क्लेविसेट के स्क्लेरोसिया से प्राप्त एलकेलोइड को अर्गोटीन या अर्गोटॉक्सीन कहते हैं अब किसी भी कारणवस्य यदि यह अर्गोटॉक्सीन जो होता है यह पस्वों के सरीर में प्रवेश कर जाए पस्वों के सरीर में किसी भी सिर्मन फेलाता है जो रोघ होता है जिसे उल्टिया होने लगती हैं चक्र ाने लगती हैं। यह सभी उसके लक्षण होते हैं। उसके बात Мें उस रोग को अर्गोटिज्म कहते है पस्वों में इस एलकेलोईड या अर्गोटिज्म से उत्पन होने वाला जो रोग है वो अर्गोटिज्म कहलाता है ये गया पहली बात इसमें अरगट का सामाने अर्थ क्या है स्क्लेरोशिया, स्क्लेरोशियम कहते किसको है, कवक उतकों से निर्मित कठोर संदचना काले भुरे रंकी होती है, इसके बाद में एक रोग है, इसको पढ़ना था यहाँ पे, जिसका नाम है अरगोटिज्म, अरगोटिज्म रोग क्या होता है, यदि कोई पसू क्या खाले, अरगोटोक्सीन, अरगोटिक्स, टोक्सीन जो होता है, वो क्या होता है, एलकेलोईड, यह एलकेलोईड किस से प्राप्त होता है, स्क्लेरोशिया से, यह स्क्लेरोशिया किस से मिलता है, क्लेविसेप्स कवक से, चले, बाजरे का अरगट चेपा जो रोग है, उसके लक्ष पूस्पा अवस्था में है जब पूस्पा आने लगते बाजरे में भालिय जब निकलने ही वाली होती है उस वक्त इसके उपर दिखाई देते हैं यहां से मधू बिंदू अवस्था पहली मधू बिंदू अवस्था और दूस्ती होती है इसक्लेरों सी आवस्था दोनोई नाम से ही है कि पुस्त जो है बालिया जो होती है उसके उपर यदि मधू मधू का मतलब क्या होता है सहेद मधू का मतलब क्या होया सहेद यानि कि बालियों गून और किंगे स्क्लियूरोसिया इसक्लियूरोसिया होता क्या हैक या उपर पड़ा है तो कुन जी अवस्ता ओ जाएगी किस्क्लियूरोसिया अवस्ता देखें लॉत्त जॉपर स्दू बढ़ाव कर मत्ति होगager के जैसे कि टेप Application wasp मध्यू बिंदू अवस्था और इसी वज़े से ये चिपचपे बूंदे दिखाई देने की वज़े से ही हम इसको क्या बोलते हैं बाजरे का चेपा रोग पुछा जा सकता है अरगट रोग को चेपा रोग कहते हैं क्यों मध्यू बिंदू अवस्था के कारत नेक्स्ट इसक स्क्लेरोशिया वस्ता जो है मंध्यू विन्दू अवस्ता होती है में है हो में अधूने दस दिन वाद और बाली ओम में टानसी इस्थान पर बालिक्ष की अंदर चाहल नहीं बनते हैं का OSC कों से बनी संरचना हमें उसमें दिखाई देती है जिसे स्क्लेरोसिया कहते हैं इसके उपर दिखाई देने लगते जिसका रंग जो होता है वो गहरा बूरा या काले रंग का होता है यह हो गया हमारा लक्षन लक्षन जो होते हैं वो दो रूपों में दिखाई यहां पर हमें देते हैं मधुबिंदु आवस्ता और इसकले रूसी आवस्ता आपको समझ में आ गया होगा नेक्ट रोग जनल है फैलता किसे है कवक से फैलता है किसे फैलेगा कवक से कवक का नाम क्लेवी सेप्स फ्यूजी फॉर्मेस क्लेवी सेप्स फ्यूजी फॉर्मेस रहता किसमें है उतरजित किसमें रहता है म्रेदा में इसो जैसे क्या कहते है इसको म्रेदोड क्या कहेंगे म्रेदोड यह कवक्ष होता है यह बाजरे में पुस्पन के समय बाजरा की जो फसल होती है तो उसमें कौनशी अवस्ता में जब पुस्पन आता है यानकी पुस्प अवस्ता जब आती है पुस्पाने लगते हैं बाजरे में उस वक्त ये कवक्ष जो होता है ये अंकूरित होता है और अंकूरित होकर एक बीजानू बनाता है उस बीजानू का नाम है एसको बीजानू इसको भीजानू जो होते हैं ये वायू के मध्धम से जो नावजात कोदे है बाजरे के जिन में पुस्पन की क्रिया प्रारम हुई है उनके उपर पहुंच जाती है और अपना प्रकोप उसके उपर दिखाने लगती है जिससे उसमें संकर्मन खैल कर हमें लक्षन दिखाई देते हैं अर्था बाजरे के अंदर यह चेप जो रोग है हर गड़ जो रोग है यह हो जाता है कि इसके बाद प्रबंधन प्रबंद्न जो है इसको तीन पर्ट में डिवाइड किया गया है पर्ला क्लु Просто मेंडरिमेंगेंड सेकर्ड जो होता है कैमिकल और थार्ट प्रबंदय जो है इसमें प्रबंदय जिसमें ग्रिस्म काल में खेट जो होते हैं कि क्या होगा भी यहां पर फूजी में करें तो यह नीचे से एक आजाएगा गोमी के उपर और वहाँ पर अनुपूल एंवारमेंट नहीं होने की वज़एसे नंस्ट तो गहरीन जुताई कर बीज जब खरीदकर लाते हैं तो सौश्थ बीज होने चाहिए और प्रमानित होने चाहिए बौई करे और अगेती करने का कि यहां से जो कवक है उसका अंकूरण जो होता है यादिक इसको बीजाणु जो बनता है एक निस्चित समय में बनता है तो यदि हम इसकी बॉई पहले कर देंगे तो पुस्पन की जो क्रिया है वो बहुत ही पहले आ जाएगी और इसका प्रकॉपस पर नहीं होगा इसके अलावा बाजरे की हसर के लिए जो बीज हमलाते हैं उन बीजों में इसकले रूशिया हो सकते हैं इस वज़े से हमें घर पर एक उपाय करना चाहिए पानी जो होता है उसमें नमक डालकर नमक का घोल बनाते हैं 20% घोल होता है नमक के साथ पानी का उस नमक के घोल में यदि हम इस बाजरे की दाने जो होते हैं या बीज जो होता है इस बीज को हम उसमें डाल देते हैं उस समय के बाद में हम देखते हैं कि बीजों पर लगा हुआ इसकलेरुसियम जो होता है ये बहारा जाता है और उपर आकर उसको हम अलग कर सकते हैं यह हो जाएगे इसमें रासाइनी क्लोराइड और कारबंडा जीन जो होती है उसका छिड़काओ करते हैं नेक्स्ट जैवी जहें हम तोल contratें कर दोले हैं कर दोड़ा है कर दोला है